भारत माता की आदि हिंदू सनातन धर्म की आदि हिंदू सनातन धर्म की बढ़ती जो आबादी है बढ़ती जो आबादी है बढ़ती जो आबादी है भारत माता की। सिर्फ नेशनल मीडिया पर बैठकर वो कहते हैं घरों में नमाज पढ़ेंगे, ये कोई छोटी मोटी बातें नहीं होती। अपोलो हॉस्पिटल से आगे मुथा रोड पे रोहिंग्या मुसलमान ने कबाड़ घेरा हुआ है, जो नित नित जाम लग रहे हैं रोज, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही। ये वही कन्वर्ट हिंदू है जो डर के मारे मुसलमान बन गए। इतिहास उठा के देख ले इनकी ताकत कैसे बढ़ जाती है, क्योंकि लोकतंत्र पर भीड़ तंत्र भारी हो रहा है। और यही चीजें शाहीन बाग में डरा रहे हैं। इतने मर्द होते तो अपना धर्म नहीं छोड़ते। आज भी उस धर्म की बात करूं, अपना गोत्र भी नहीं बदल पाए, वो धर्म बेशक से बदल लिया हो। मतलब हमारी आज शोभा यात्रा, कल को ये सब यात्रा भी नहीं करने देंगे। और आपको याद हो चौबीस परसेंट थे जब ये लोग, जिन्होंने हमारे हलक में हाथ देकर पाकिस्तान ले लिया था, और आज वही हालात बना दिए इन लोगों ने।
शाहीन बाग में धमकियां देंगे तो शाहीन बाग वाले लोग देंगे, रास्ता रोकेंगे तो शाहीन बाग के लोग रोकेंगे। सब यहाँ पर सहमत हैं कि जहाँ नाजायज़ काम हो रहा है उस नाजायज़ काम को रोका जाए। और मेरे सब भाई यही कहेंगे कि सही हो रहा है, अतिक्रमण को हटाया जाए। जो आदमी बजाते खुद नाजायज़ है, जिसकी एग्जिस्टेंस ही नाजायज़ है, तो वो काम भी तो नाजायज़ ही करेगा। उन लोगों ने डंडे मार मार के इनको भगा दिया और यहाँ पर इनको welcome कर रहे हैं। वो कहते हैं कि यहाँ बसो और मैं आपको दस हज़ार रुपये महीने खर्चे के पैसे दूंगा। यहाँ का मुसलमान बर्मा से आए हुए मुसलमान का सगा मामा बन जाता है। पचास देशों में दे आर नॉट वेलकम, वो घुसने भी नहीं देते, लेकिन हिंदुस्तान में एवरीबडी इज वेलकम. कोई कहता है पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा लो और हम दिखा देंगे क्या है हम। कोई कहता है कि हमको मत छेड़ो, तीस परसेंट है हम, सत्तर परसेंट को जाने क्या हो जाएगा।
आखिरकार जो एमसीडी का जो आदेश आया है अतिक्रमण को हटाने का, घुसपैठियों के द्वारा जो अतिक्रमण है उसको हटाने के लिए, ये चौहान चौपाल है, यहाँ पर तमाम लोग बैठे हैं, इनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं आखिरकार यहाँ के लोग क्या चाहते हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम गब्बर सिंह है, मैं मूल निवासी गांव Madanpur खादर से हूँ। और हमारे कर्नल साहब ने अभी कुछ बातें रखी है। मैं
अब सबसे बड़ी बात है कि शाहीन बाग की जब चर्चा होने लगी तो एनसीबी यहाँ पर पहुंच गई। उन्होंने यहाँ से जो नशीले पदार्थ हैं उनका जखीरा हासिल किया है। और ये शाहीन बाग पहले भी पीएफआई के दफ्तर यहाँ पर हुआ करते थे। इस तरह की गतिविधियों में ये पहले से शामिल रहे क्या?
पीएफआई का आज भी वहाँ पर है, अभी मेन रोड पे आप देखना। और पीएफआई का पहले सिमी था। ये संगठन बदल जाते हैं लेकिन आदमी वही रहते हैं। सरकार से सबसे पहले है कि उन आदमियों को बैन किया जाए। रही बात शाहीन बाग, बटला हाउस, जामिया नगर, जितना भी ये है, ये सब लोग क्राइम माइंडेड लोग होते हैं। अगर मैं एक पिछले आ, उस पर भी जाए हम लोग, अस्सी परसेंट जेलों में बंद ये लोग हैं, क्योंकि क्राइम माइंडेड है। बलात्कार में अगर छियासी हज़ार बलात्कार हुए हैं तो अस्सी हज़ार लोग ये है, और उसमें बलात्कार के शिकार कौन होती है? मेरी हिंदू की बहन बेटियां। लेकिन हम लोग ना बोलना हमारी कायरता बन चुकी है। और आज तक बहत्तर पिछहत्तर साल के बीच में जो कांग्रेस ने राज करा है, अब तक ये सड़कों पर नमाज पढ़ते हैं, हमने कभी विरोध नहीं करा। आज हमने हनुमान चालीसा कहा, ये टॉपिक नहीं है लेकिन बात यह है, लेकिन आज हम नमा अपने हनुमान चालीसा के लिए कह रहे हैं कि उनको दर्द होने लगा, क्योंकि अब हिंदू जागरूक हुआ है, उसे अपने हक दिख रहे हैं। क्योंकि जब ये कम लोग थे जनसंख्या में, अब ये जनसंख्या बढ़ गई, भाईचारा इनके लिए ख़त्म हो जाता है। सिर्फ नेशनल मीडिया पर बैठकर वो कहते हैं घरों में नमाज पढ़ेंगे, ये कोई छोटी मोटी बातें नहीं होती, ये हमारी समझने की बात होती है कि हमारे सामने वाला दुश्मन कितनी तैयारी करके बैठा। ये जहांगीरपुरी में देख लिया, ओवैसी वहाँ से बोल रहा है कि निर्दोष है। अरे वो निर्दोष का वीडियो निर्दोष है क्या, जो रात को वो तलवारें पत्थर और वो ग्लो लगा के बैठे हुए हैं। पी प्लानिंग काम हो रहा, पीएफआई का नाम आया, बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं उसमें। और वकील साहब ने सही कहा कि पाँच सौ रुपये दो, अभी बांग्लादेश से आएगा वो आपका आधार कार्ड भी बना देगा और वो फिर भारतीय नागरिक बन जाते हैं। इसकी जांच होनी चाहिए इंक्रोचमेंट की, जहां भी हो, मेरा इंक्रोचमेंट हो, कर्नल साहब का हो या बदरुद्दीन का या नसरुद्दीन का या अब्दुल का हो, कुरैशी का हो, इंक्रोचमेंट हटना चाहिए। चाहे किसी ने अभी बीस बीस फुट रोड पे बैठे हुए हैं। और मैं आपको बता दूं, पैंसठ परसेंट भारत की जितनी भी सरकारी भूमि पे है ये लोग बैठे हुए हैं किसी भी रूप में। रोडों पे फलों की रेहड़ी लगा लो, कबाड़ की वो लगा लो। अभी रोहिंग्या करोल बाग में बैठे हुए हैं। अभी मैं थाने में एक शिकायत देकर आया हूँ, अपोलो हॉस्पिटल से आगे मुथा रोड पे रोहिंग्या मुसलमान ने कबाड़ घेरा हुआ है, जो नित नित जाम लग रहे हैं रोज, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही। और हमने ये भी लिखा, जो बीट ऑफिसर पुलिस वाला है उस पर भी उचित कार्रवाई हो, क्योंकि सबसे पहला जो सरकारी नुमाइंदा उस चीज़ को देखता है सबसे पहले उसे कानून के दायरे में लाए। क्या होता है जी, उसकी बीट हटा के दूसरी जगह कर दी, लेकिन मेरा नुकसान कितना हुआ, मेरी गाड़ियाँ जाम हो रही है, उनके हौसले कितने बढ़ रहे हैं, इस चीज़ को नहीं देख रहे हैं वो लोग। और हमारे अब ये लोग जाग चुके हैं। और गाँव Madanpur की तरफ से मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि संघर्ष चाहे कितना बड़ा हो, हम अपने हकों के लिए लड़ेंगे, क्योंकि इनकी बढ़ती जनसंख्या भी एक बड़ा बड़ा मुद्दा है, क्योंकि ये बहुत बड़े खतरनाक हो चुके हैं हमारे लिए।
अच्छा, सबसे बड़ी बात है कि अगर शाहीन बाग में पहले भी आंदोलन हुआ, अगर वो कह रहे हैं कि अगर इधर bulldozar चला तो फिर पहले जैसा आंदोलन हम करेंगे और आने नहीं देंगे bulldozar को।
भाई साहब, ये वही कन्वर्ट हिंदू है जो डर के मारे मुसलमान बन गए। इतिहास उठा के देख ले, इनकी ताकत कैसे बढ़ जाती है, क्योंकि लोकतंत्र पर भीड़ तंत्र भारी हो रहा है। जिस दिन हम भी इकट्ठा होना शुरू हो गए उस दिन हम भी अपनी ताकत दिखा देंगे। लेकिन सरकार जो अपनी पिछली रही है, इनको सरकारी दामाद बनाया, इनकी ताकत बढ़ गई है। योगी जी महाराज के खिलाफ भी खूब कहा था कि ये हो जाएगा, खून की नदियां बह जाएंगे, कुछ भी नहीं हुआ भाई साहब, एक ईंट भी नहीं फेंकी वहां पर। और यही चीजें शाहीन बाग में डरा रहे हैं। इतने मर्द होते तो अपना धर्म ही छोड़ते। आज भी उस धर्म की बात करूं, अपना गोत्र भी नहीं बदल पाए, वो धर्म बेशक से बदल लिया हो। ये क्या ताकत दिखाएंगे सरकार को? सरिया कानून लाना चाहते हैं। अरे सरिया कानून अगर हम भी अपना गीता कानून लाए तो मिनटों में हम मिटा देंगे, क्योंकि भगवान ने कहा कि धर्म और रक्षित रचित ये हवन से और तिलक से ये हमारा धर्म नहीं बचेगा। अगर हमने हाथ मोड़ने तोड़ने सीख लिया तो दो मिनट में भारत में गीता का संविधान लागू हो जाएगा इस देश के अंदर।
आपने देखा होगा कि इससे पहले भी ओवैसी के भाई ने कहा था कि 15 मिनट के लिए पुलिस हटा दो, तो कहीं ना कहीं कोर्ट ने तो उनको बरी कर दिया कि ये हेट स्पीच में तो आता ही नहीं है। अगर कालिदास कालीचरण की बात करें तो महात्मा गांधी पे कुछ बयान दे देते हैं, वो हेट स्पीच में आ जाता है।
बाबूजी, हमारा जो पीछे का ऊपर का जो बहत्तर साल का जो दम है इन लोगों का, वो सरकार कोर्ट की पिंडली जामती है। अभी जहांगीरपुरी में बारह घंटे पाँच मिनट में फैसला दे दिया है, और अयोध्या में मंदिर के लिए हमारे पाँच सौ साल लगा दिए। कितने मसले ऐसे पड़े हुए भी इनसे सरकार, इनसे ये जो ब्यूरोक्रेट्स है ये भी डरती है कि कहीं ये ना हो जाए। अरे क्यों हो जाएगा? आप संविधान के तहत देश चला रहे हो तो संविधान को लागू करके दिखाओ ना। आपके पास पुलिस है, सेना है, क्यों नहीं करते आप? क्यों हमें डराते हो भाई? इनको मत छेड़ो। मतलब हमारी आज शोभा यात्रा, कल को ये सब यात्रा भी नहीं निकालने देंगे। अगर इनके ऐसे आलोप बनता रहा तो इनकी जनसंख्या बढ़ती रही तो सबसे पहले भारत सरकार जनसंख्या कानून भी बनाए, क्योंकि इनकी बढ़ती हुई आबादी रोकनी बहुत जरूरी है। क्योंकि जाले में तीन परसेंट तैंतीस हो गए, आज तैंतीस चौबीस परसेंट में ही हमें ताकत दिखा रहे, चैलेंज कर रहे खुलकर। ऐसे नहीं होगा, देश को संविधान के तहत चलना होगा। और जितना भी ये हो रहा है इंक्रोचमेंट, मैं तो कहता हूँ शाहीन बाग क्या जामा मस्जिद में भी अगर इंक्रोचमेंट है तो उसे भी तोड़ा जाए।
सबसे बड़ी बात है इंक्रोचमेंट की बात चली है। अगर यूपी में bulldozar चलता है तो ना तो कोई कोर्ट के दरवाजे खटखटाता है, अगर दिल्ली के अंदर bulldozar चलता है तो कानून याद आने लगता है, अगर बुरके की बात आती है तो वहां कानून की बात नहीं सुनी जाती है।
बाबूजी, इस देश दिल्ली का दुर्भाग्य सबसे पहले ये हो गया कि आज़ादी के बाद सबसे बड़ा मक्कार नेता केजरीवाल दिल्ली की सीट पर बैठ गया। इस केजरीवाल की तुष्टिकरण शहरी नक्सली, ये तो और भी उन नक्सलियों से भी खतरनाक है, क्योंकि हमारे बीच है। और इसने इतनी पावर इनको दे दी है। अभी आपने देखा होगा इमामों की तनख्वाह से लेकर कहीं भी कोई बात होती है तुष्टिकरण की राजनीति शुरू कर देते हैं। नहीं भाई जहांगीरपुरी में मोदी जी आवे और वह हाथ जोड़ा कि भाई दंगा ना करो, भाई पत्थर भी तुम फेंको, हाथ भी हम छोड़े, मेरी यात्रा में भी पत्थर फेंकोगे तुम, और उस पर भी हम सभी संविधान के तहत हम कार्य कर रहे हैं और तुम अपनी ताकत दिखा रहे हो। उसके साथ नेता खड़े हो जाते हैं, जितने भी जे एन यू में है टुकड़े टुकड़े गएंगे, वो एक बार कहते हैं हाँ जी आपने नारा लगाया, हाँ जी मैंने लगाया देश के टुकड़े टुकड़े का, उनके साथ खड़े हो जाते हैं कपिल सिब्बल जैसे पचास आदमी, वो पॉपुलर हो जाते हैं, वो नेता बन जाते हैं, चुनाव लड़ते हैं बेगूसराय से, वो कन्हैया कुमार करके। तो ये हमारा दुर्भाग्य है कि ऐसे लोगों के बीच में रह रहे हैं। सबसे पहले तो मैं कहता हूँ इनको साले को जूते क्या, इनको तो चौराहे पे मारना चाहिए तो दूसरे तरीके से।
अब बात सबसे बड़ी है कि जहांगीरपुर में अगर शोभा यात्रा पर पथराव होता है तो उसके बाद ही एमसीडी ने ये बड़ा एक्शन लिया, इससे पहले क्यों नहीं लिया? कि क्या उससे पहले एमसीडी के अधिकारी, आला अधिकारी भी सोए हुए थे?
संविधान के पद पे बैठे हैं या राजनीति पद पे बैठे हैं, उनको भी इस घेरे में लाना चाहिए कि आपके इलाके में अगर कोई इंक्रोचमेंट होता है उसके जिम्मेदार आप भी हो।
इस पर आपको भी सजा मिलेगी। ये नहीं कि आपको भाई एक पार्षद है उसने पार्टी बदल दी, उसको पार्टी से बर्खास्त कर दिया, ऐसे नहीं चलेगा। इसमें और थोड़ा सा मजबूती से भारत सरकार को कार्य करना पड़ेगा। कहते क्या है, अल्पसंख्यक है हम, लेकिन वो तुमसे तो बहुसंख्यक तुमसे डर के रह रहे हैं, अल्पसंख्यक तो सिख है, जैन है, वो तो आज तक नहीं कहा किसने डर के रह रहे हैं वो लोग। इनकी मानसिकता वाली है जो जिहादी वाली मानसिकता है, क्योंकि पहले आबादी में कम थे, अब ये धीरे धीरे बराबर हो गई। और आपको याद हो चौबीस परसेंट थे जब ये लोग, जिन्होंने हमारे हलक में हाथ देकर पाकिस्तान ले लिया था, और आज वही हालात बना दिए इन लोगों ने। कलकत्ता में देख लीजिए कितना बुरा हाल है, दिल्ली में हम जैसे लोग सुरक्षित नहीं है। बांग्लादेशी, मैं तो कहता हूँ चोरी का डाका। अभी तो, तो, मेरे गांव में एक परिवार में पाँच बजे दिन के उन्होंने खुलेआम घर में से सामान निकाल लिया, जेवले से ली, टूटियाँ खरीद ली, जो भी चीज़ मिला ले गए, सरेआम ले गए।
अब तो टीवी चैनल पे बैठ के खुलेआम कह रहे हैं कि हम तो हिंदुओं के घरों में नमाज पढ़ेंगे।
वही तो है, वे लोग तो हमें समझनी पड़ेगी, वो तो अपना एजेंडा बता रहे हैं, लेकिन उन, उनके एजेंडे को हमें समझना पड़ेगा कि हमारा दुश्मन रोज एक कदम मेरी तरफ बढ़ रहा है, किस तैयारी से बढ़ रहा है, वो तैयारी हमें भी करनी पड़ेगी। सरकार के भरोसे नहीं रह सकते, हम झगड़ा करने वाले लोग नहीं है। ये हमारा इतिहास रहा है, बारह सौ साल की गुलामी से भी हम कुछ नहीं सीखे। आठ सौ साल में ये अमानतुल्लाह विधायक कहता है कि इनके संभाविक राजा हैं हम। अरे इससे पूछ तेरी पांच पीढ़ी पहले तू कौन था? लेकिन हालात हम ही लोग हैं, हम ही चौधरी लोग वहां जाके बैठते हैं, हम ही उसकी जय जयकार करते हैं, भाई भाई लगाते हैं। हम नहीं कहते भाई भाई मत कहो, लेकिन उनके एक अगर यहाँ क्राइम होता है तो ओवैसी वहां से बोलता है हाँ भाई ठीक है, उनकी मौन संस्कृति उनका हौसला बढ़ाती है। लेकिन हम लोग नहीं समझ पा रहे। समझना पड़ेगा, आने वाली पीढ़ियों को अगर सुरक्षित रखना है, नहीं तो हमारे बच्चों का भविष्य वेंटिलेटर पर चला जाएगा, कोई बचा नहीं सकता। ये हमें खड़ा होना होगा, ये लास्ट पीढ़ी है जो संघर्ष करेगी और करना होगा, मजबूरी है। जो सच्चाई है वो कहते हैं बंगला हमारा है, कहते हैं मैं तो मजाक में कह रहा हूँ, नहीं, उनकी मानसिकता सच्ची है, उनके पीछे का एजेंडा क्लियर है, लेकिन हम लोग नहीं समझ रहे। अरे अब्दुल ने तो मजाक में कहा होगा, लेकिन हमें समझना पड़ेगा, वो मजाक नहीं है उनका। जैसे बाबूजी ने कहा गजवा हिंद, हमारी कुरान में लिखा है, हमारे उसमें लिखा है, लेकिन हम गांव बस्ती के आसपास के जितने भी गांव हैं, हम झगड़ा नहीं करने वाले, लेकिन अपनी सुरक्षा तो कर सकते हैं हम लोग, अपनी बहन बेटी की सुरक्षा कर सकते हैं, लव जिहाद से तो बचा सकते हैं हम लोग। ये हमें करना पड़ेगा खुद। और मूल निवासी गांव के प्रॉपर जो बाहर के निवासी है, इनकी रक्षा भी हमारा फर्ज बनता है। आज वो बेचारे बारह बारह का अठारह गज में रह रहा है, भाई हमारे गांव के चौधरी है, नंबरदार है, उनका भी फर्ज हमारा बनता है कि वो भी मेरे भाई है, सनातनी है, उनकी रक्षा के लिए भी हमें कदम उठाना चाहिए। और नहर पार जितने भी बांग्लादेशी है, या मेरे में भी हो, मेरे परिवार के में भी हो, मैं दो महीने का अल्टीमेटम दे रहा हूँ, या तो वो उन्हें खाली कराए और नहीं फिर गांव के युवा मिलकर सरकार के अधीन जितने भी संविधान के अंदर डीसीपी जो भी होगा वहां तक हम कार्रवाई करेंगे।
बाबूजी क्या नाम है आपका?
मेरा नाम Dheer Singh Rajput, advocate, squadron leader retired.
बाबूजी क्या देखते हैं कि एमसीडी का आदेश आया कि जो अतिक्रमण है उसको हटाया जाएगा, कहीं ना कहीं यहाँ पर खलबली सी मचने लगी है और कुछ लोग यहाँ पर जिस तरीके से शाहीन बाग में पहले जो धमकियां दी गई थी इस तरह की धमकियां दे रहे हैं कि इस शाहीन बाग है, पहले जैसी गलतियां ना करें।
शाहीन Bagh में धमकियां देंगे तो शाहीन Bagh वाले लोग देंगे, रास्ता रोकेंगे तो शाहीन Bagh के लोग रोकेंगे। हमारे लोग ना रास्ता रोकने जाते, ना धमकी देने जाते और ना वो किसी का bulldozar रोकने जाते। सब यहाँ पर सहमत हैं कि जहाँ नाजायज़ काम हो रहा है उस नाजायज़ काम को रोका जाए।
तो सबसे बड़ी बात है, अगर अगर यहाँ पर bulldozar चलता है तो यहाँ के Madanpur खादर के लोग क्या सोचते हैं कि वाकई वो जो bulldozar है सही दिशा में चल रहा है और चलना चाहिए?
पहली बात तो ये है, अगर मैं फ्रैंकली बोलूँ, it is immaterial, it is immaterial, क्योंकि हम लोगों की ओपिनियन का कुछ नहीं बनता जब तक हम लोग जो है हज़ार दो हज़ार की संख्या में खड़े होकर के इकट्ठे होकर नहीं बोलेंगे। नंबर दो कि जो यहाँ पर जो एक्टिविटी हो रही है, जो सरकार कर रही है, जो मेयर कर रहा है, वो सही कर रहा है, ये मैं समझता हूँ। और मेरे सब भाई यही कहेंगे कि सही हो रहा है, अतिक्रमण को हटाया जाए।
जैसे आप बुजुर्ग हैं, इससे पहले आपने देखा होगा कि जब यहाँ पर घुसपैठिया या रोहिंग्या या बांग्लादेशी नहीं थे उस समय के हालात कैसे थे, और जब से ये लोग यहाँ पर आकर के जो इंक्रोचमेंट की है उसके बाद के हालात कैसे रहे यहाँ के?
हाँ वेल नेचुरली हर चीज़ में जो डिटोरिएशन तो आएगी कि भाई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो वो ख़राब होगी, चोरी चुकारी है ये ज़्यादा बढ़ेगी, नाजायज़ काम है वो होंगे। और जो आदमी बजाते खुद नाजायज़ है, जिसकी एग्जिस्टेंस ही नाजायज़ है, तो वो काम भी तो नाजायज़ ही करेगा। तो हमारा तो ऐतराज़ है, सबका ऐतराज़ है, किसी से पूछ लो आप यहाँ पर क्यों आए रोहिंग्या, आए क्यों? वहाँ पर बिराथू ने भगा दिए बर्मा में से। वो बहुत ही जो डोसाइल होते हैं, जो ये बुद्धिस्ट हैं, उन लोगों ने डंडे मार मार के इनको भगा दिया और यहाँ पर इनको welcome कर रहे हैं। हमारे जो विधायक हैं वो कहते हैं कि यहाँ बसो और मैं आपको दस हज़ार रुपये महीने पर फैमिली खर्चे के पैसे दूंगा। भाई यहाँ के इतने लोग भूखे मर रहे हैं, इतने कमज़ोर तबका है, उसमें कितने पैसे बांटे उन्होंने?
bulldozar की बात आने लगी तो आम आदमी पार्टी बीजेपी के दफ्तर पर हंगामा शुरू कर देती है कि bulldozar इस तरीके से नहीं चलना चाहिए। कहीं ना कहीं bulldozar का भी धर्म ढूंढ रहे हैं कि कह रहे हैं कि मुसलमानों के ऊपर ही चल रहा है वो। तो
किसी भी बहाने से बीजेपी की मुखालफत करनी है, किसी भी बहाने से। बीजेपी ये कर रही है, सही कर रही है तो भी गलत कर रही है, गलत कर रही है तो गलत है ही है। एवरीबॉडी is opposed, सब मुखालिफ हैं, सब उसके मुखालफत में है। क्यों? क्योंकि सबको कुर्सी चाहिए। इंडिपेंडेंट ओपिनियन या ये समझिए कि कोई रीजनेबल बात कहने की उसमें क्षमता शक्ति रहती ही नहीं है, क्योंकि उनके ऊपर रंग चढ़ा हुआ अपनी पार्टी का। पार्टी चाहती है ऐसा बोलो तो सब ऐसे ही बोलेंगे, चाहे वो गलत है चाहे सही है। तो इसमें मैं क्या करूँगा?
तो सीधा सीधा साफ दिखाई दे रहा है बांग्लादेशी और रोहिंग्याओं के साथ मिलकर के ही उस कुर्सी को हासिल किया जा सकता है। बाकी यहाँ पर जो और समाज के लोग रहते हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं रही।
मैं ये कहता हूँ कि यहाँ का मुसलमान जो हम कहते हैं भाई और भाई और चारा और ये और वो, यहाँ का मुसलमान आपके साथ ज़िंदगी भर रहे, आपका भाई नहीं बनेगा, आप चारा ज़रूर बन जाएंगे। नंबर दो, यहाँ का मुसलमान बर्मा से आए हुए मुसलमान का सगा मामा बन जाता है। They are helping, सारे के सारे लोग जो है उनके फेवर में हैं, क्योंकि इस्लाम है, कॉमन फैक्टर जो इस्लाम है। हम लोग हिंदू हैं, कितने लोग हैं जो कॉमन फैक्टर हिंदू, हिंदुत्व को मानते हैं? इस्लाम है, इस्लाम का कॉमन फैक्टर है, पूरी दुनिया में है। जहां अरब देश हैं, इतने देश हैं, पचास देशों में they are not welcome, वो घुसने भी नहीं देते। लेकिन हिंदुस्तान में everybody is welcome. So therefore you have to strengthen, आपको मजबूत करना चाहिए किसको? जो पार्टी इनको यहाँ से हटाने के फेवर में है, और जो बसाने के फेवर में उनको मत आने दो। वो कैसे नहीं आने दोगे? आपका मत होना चाहिए, जनमत होना चाहिए। लेकिन जनमत कहाँ है? Are you, are you united on any factor? ये बता दो मुझे। आधे हिंदू तो मुसलमानों को सपोर्ट करते हैं, और ये सारी समस्या की जड़ है। सिर्फ मुसलमान होना उनको सब कुछ हक दे देता है यहाँ पर ना।
अच्छा, एक सबसे मज़ेदार बात है कि जिससे पहले जब सीए और एनआरसी की बात जब हुई और सीए कानून आया तो यहाँ पर विरोध होने लगा, कहने लगे कि हम कागज़ नहीं दिखाएंगे। अब तो कह रहे हैं कि हमारे पास प्रॉपर्टी के कागज़ हैं, अब तो कागज़ भी दिखाने के लिए तैयार है, bulldozar कैसे चला देंगे, इस तरह की बातें भी हो रही है।
Well, everything can be sorted out. ऐसा कुछ नहीं है कि कागज़ दिखा देंगे तो उन कागज़ों की जायज़ है नाजायज़ है उसको तहकीकात नहीं हो सकती क्या? आपके पास आधार कार्ड है, मैं समझता हूँ दिन रात आधार कार्ड गलत बनने लग रहे हैं। आप बांग्लादेश से क्या, बर्मा से क्या, और कहीं से और से आ जाओ, पाँच मिनट में आधार कार्ड बन जाएगा आपका। लेकिन किसकी, किसकी कमजोरी है वो?
मतलब कहीं से भी आ जाओ, आकर के शाहीन बाग में आधार कार्ड और पैन कार्ड बनवा लो।
हाँ, बन जाएगा, कहीं भी बन जाएगा। एनीबडी, यहाँ पर बनाने वाले बैठे हैं, मैं जानता भी हूँ, लेकिन मैं नाम नहीं लूँगा। लेकिन बेसिक चीज़ यही है कि हमारे लोगों में वो यूनिटी, वो यूनियन नहीं है जो इस्लाम के नाम पर मुसलमानों में है। और ये एक फैक्टर है उनका, गज़वा हिंद, वो करके रहेंगे। कोई कहता है पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा लो और हम दिखा देंगे क्या है हम। कोई कहता है कि हमको मत छेड़ो, तीस परसेंट है हम, सत्तर परसेंट को जाने क्या हो जाएगा। तो वो तो
हाँ, तो सीधे सीधे धमकी दे रहे हैं, कह रहे हैं कि हमारे यु, हमारे जो युवा लड़के हैं अगर रोड पे आ जाएंगे तो तुम रोक नहीं पाओगे।
बिल्कुल बिल्कुल वो धमकी, वो धमकी दे रहे हैं। और धमकी क्यों दे रहे हैं? क्योंकि उनमें संगठन है। गलत हो या सही हो, वो एक मत है।
वो हर आदमी उनका एक हज़ार झूठ बोलेगा, लेकिन सपोर्ट एक दूसरे को ही करेगा।
Madanpur खादर के लोग क्या सोच करके बैठे हैं? अगर इस तरह की कोई परिस्थिति आती है तो तैयार बैठे हैं, नहीं बैठे?
सारे लोग यहाँ एक जनमत यहाँ पर जो बैठे हैं, आपको अब से पहले मालूम भी हो गया होगा, nobody is in favour of settlement of Rohingyas in this place. लेकिन इक्का दुक्का जो हमारे लोग भी उनको हेल्प कर रहे हैं, जायज़ नाजायज़, जाने अनजाने, पहले उन्हीं को कर लो ना, डील कर लो पहले उन्हीं को।